नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता और आप देख रहे हैं Article19 India. देश के कानून मंत्री अपने उस बयान से पलट गए हैं जिसमें उन्होंने हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जजों को एंटी इंडिया गैंग का हिस्सा बताया था, लेकिन लगता है कि अपनी उस ऐतिहासिक टिप्पणी से अब वो पीछे हट गए हैं। राजनीति के गलियारों में यह सवाल अचानक से तब उठने लगे जब राज्यसभा में एक लिखित सवाल के जवाब में केंद्रीय मंत्री ने चुप्पी साध ली। देखिए कि जो रिजिजू अभी कुछ दिन पहले पूर्व जजों को एंटी गैंग का हिस्सा बता रहे थे और बता रहे थे कि ऐसे लोगों को कीमत चुकानी होगी, लेकिन जब राज्यसभा में उनसे यही सवाल लिखित में पूछा गया तो उनसे जवाब देते नहीं बना, उन्होंने तो चुप्पी साध ली। उनसे सीधा पूछा गया था कि क्या सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज भारत विरोधी गैंग का हिस्सा हैं? रिजिजू को कभी लगा ही नहीं था कि संसद में इस पर सवाल उठ जाएगा। अब क्योंकि कुछ जवाब तो लिखना ही था, इसलिए इतने बड़े सवाल के जवाब में रिजिजू ने मात्र दो अक्षर का जवाब दिया, जी नहीं, वो भी मौखिक। यानी कि पिछले दिनों पूर्व जजों के लिए धमकी भरे लहजे में बात करने वाले कानून मंत्री अपने बयान से साफ मुकर गए। बताइए क्या होगा ऐसे देश का जिसका कानून मंत्री अपने बयान पर पंद्रह दिन भी टिका ना रह सका हो। केंद्रीय मंत्री ने यह जवाब संसद के बजट सत्र के आखिरी दिन प्रश्नकाल के दौरान दिया। रिजिजू से राज्यसभा में पूछा गया कि क्या सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज देश विरोधी गैंग का हिस्सा बन गए हैं। इसको लेकर कानून मंत्री ने लिखित में जवाब देने के बजाय मौखिक में जवाब दिया, जबकि उन्हें जवाब लिखित में देना था। खास बात यह है कि मौखिक में जवाब वो भी घुमा फिराकर। किरण रिजिजू ने कहा कि जजों को लेकर बताई जा रही यही धारणा गलत और आधारहीन है। उन्होंने कहा कि समय-समय पर कानून मंत्रालय में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के साथ-साथ रिटायर्ड जजों के खिलाफ शिकायतें आती हैं, जबकि कानून मंत्रालय केवल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति और सेवा शर्तों से संबंधित ही है। यानी कानून मंत्री से पूछा तो कुछ और गया था और उन्होंने जवाब कुछ और दे दिया। अब जब कानून मंत्री अपने बयान से पलट गए तो किरकिरी होना आम बात है। कोई उन्हें पलटू राम कह रहा है तो कोई कह रहा है कि रिटायर्ड अफसरों ने और सुप्रीम कोर्ट के वकीलों ने मंत्री साहब की अकड़ निकाल दी। वहीं कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि आला कमान ने समझाया होगा, सोच समझकर बोला कीजिए। खैर वजह जो भी हो, सच्चाई यही है कि किरण रिजिजू अपने बयान से पलट गए। और जब राज्यसभा में उनसे पूछा गया कि क्या सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज देश विरोधी गैंग का हिस्सा बन गए हैं, तो उन्होंने लिखित में कहा नहीं। अब जरा मामला बता देते हैं। तो इस विवाद की शुरुआत हुई 18 मार्च से, जब केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने दावा कर दिया कि कुछ रिटायर्ड जज और एक्टिविस्ट एंटी इंडिया गैंग का हिस्सा बन चुके हैं। उन्होंने कहा कि कुछ रिटायर्ड जज और कार्यकर्ता कोशिश कर रहे हैं कि भारतीय न्यायपालिका विपक्षी दल की भूमिका निभाए।
ऐसे लोग बचेंगे नहीं, देश के खिलाफ काम करने वालों को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। रिजिजू के इस बयान ने हंगामा खड़ा कर दिया। नब्बे से ज्यादा रिटायर्ड अफसरों ने उनके खिलाफ खुला पत्र लिखा। इतना ही नहीं, साढ़े तीन सौ से ज्यादा सुप्रीम कोर्ट के वकीलों ने मोर्चा खोल दिया। विपक्ष ने भी उनके बयान की निंदा करते हुए कहा कि देश के ऊंचे ओहदों पर काम कर चुके लोगों के लिए इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करना बहुत ही गलत है। यानी रिजिजू चौतरफा घिर गए। जब रिजिजू घिरे तो उनकी पार्टी बीजेपी का घिरना भी स्वाभाविक था। जब पार्टी की छवि पर बात आई तो देखिए जो हुआ वो आपके सामने है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी हमें जरूर बताइए। और ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।